यह है प्राचीन भारत के सबसे खतरनाक अस्त्र और शस्त्र। हाँ दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Devendra Singh to our my welcome YouTube channel real T V in Hindi. हाँ दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, वीडियो को बार बार स्किप मत कीजिए, इसलिए अपने घर की कोनिया में जाकर वीडियो को देखने लग जाइए। अगर आपने अपने channel real T V in Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यह है प्राचीन भारत के सबसे खतरनाक अस्त्र ब्रह्मास्त्र। अकेला नहीं, जानिए हथियार और उनके उपयोग। बॉलीवुड फिल्म ब्रह्मास्त्र का बॉयकॉट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हम फिल्म की बात नहीं कर रहे हैं, हम बताएंगे आपको प्राचीन भारत के अस्त्रों, उनके विज्ञान के बारे में क्या अंतर होता है, इन अस्त्रों में शस्त्र क्या होते हैं, कैसे छोड़े जाते थे ये हथियार। इन हथियारों का जिक्र अग्नि पुराण में किया गया है। हम आपको प्राचीन भारत के अस्त्रों शस्त्रों के बारे में बताएंगे, खासतौर पर दोनों के बीच का अंतर, विशेष तौर पर उन अस्त्रों के बारे में जिन्हें मिसाइल की तरह चलाया जाता था। प्राचीन भारत के वो अस्त्र जिनका जिक्र अग्नि पुराण में किया गया है, उनका अंतर समझाया गया है, उनके बारे में विस्तृत विज्ञान को भी बताया गया है। हाथों से चलाने जाने वाले हथियारों को शस्त्र कहते हैं। प्राचीन हथियार दो तरह के होते थे। पहला शस्त्र यानी जो हाथ में पकड़कर चलाया जाए, जैसे तलवार, गदा, भाला, फरसा, कुल्हाड़ी, हथौड़ा आदि। दूसरे होते हैं अस्त्र, यानी वो मिसाइल जैसे हथियार जिन्हें मंत्रों के उच्चारण से लॉन्च किया जाता है। मिसाइल जैसे हथियारों को पांच प्रमुख हिस्सों में बांटा गया था। अग्नि पुराण में ऐसे अस्त्रों को पांच प्रमुख हिस्सों में बांटा गया है। पहला यंत्र मुक्त, यानी वो अस्त्र जो किसी यंत्र से मुक्त होते हो, मतलब किसी मशीन द्वारा लॉन्च किए जाने वाले अस्त्र। दूसरा पानी मुक्त, यानी वो अस्त्र जो हाथों से फेंके जाएं। तीसरा मुक्त संधारिता, यानी ऐसे हथियार जो फेंक कर वापस खींच लिए जाएं। चौथा मुक्त चौथा मुक्त वो जिन्हें फेंकना ना पड़े। और पांचवा बहुयुद्ध, यानी ऐसे हथियार जो क्लोज कॉम्बैट यानी नजदीकी लड़ाई के लिए काम आते थे। इन पांचों की कई उपश्रेणियां भी हैं। वज्रास्त्र का उपयोग आमतौर पर इंद्र करते थे। इनमें से चौथा अस्त्र मुक्त ही ऐसा है जिसमें न किसी यंत्र का उपयोग होता न ही हाथ का। ये प्राचीन भारत के सबसे ताकतवर हथियारों में से एक माने जाते थे। इन्हें मंत्रों के जरिए चलाया जाता था। इन पांच हथियारों में शामिल हैं विष्णु चक्र, वज्रास्त्र, ब्रह्मास्त्र, नयनास्त्र और पशुपतास्त्र। इनके अलावा कई और अस्त्र हैं जो आपने टीवी पर रामायण और महाभारत के टीवी सीरियल्स में इन हथियारों का उपयोग देखा होगा। अब हम आपको इन हथियारों का थोड़ी थोड़ी जानकारी देते हैं।
आग्नेयास्त्र यानी वो अस्त्र जो आग निकालता है, इसे किसी सामान्य तरीके से बुझाया नहीं जा सकता। वरुणास्त्र यानी वो अस्त्र जो भारी मात्रा में पानी फेंकता हो। आमतौर पर इस हथियार का उपयोग आग्नेयास्त्र को रोकने के लिए किया जाता था। नागास्त्र ऐसा अस्त्र था जो सांप फेंकता था, इसके चलने से मौत तय मानी जाती थी। नागपाशास्त्र चलाकर दुश्मन के हथियारों को जहरीले सांपों से बांध दिया जाता था। इसे किसी अन्य अस्त्र से खत्म नहीं किया जा सकता था। असल में यह उस समय का एक बायोलॉजिकल हथियार था जो एक झटके में पूरी सेना को बेहोश करने या मार डालने के लिए उपयोग होता था। नारायणास्त्र को खतरनाक अस्त्रों में माना जाता है। नारायणास्त्र सबसे ताकतवर अस्त्रों में से एक, किसी को भी कहीं भी खत्म करने की क्षमता, इसे कोई रोक नहीं सकता था, ना ही खत्म किया जा सकता था। इसे रोकने का एकमात्र तरीका है कि इसके आगे पूरी तरह से हार मान लो, सरेंडर कर दो। महाभारत के युद्ध में सोलहवें दिन अश्वत्थामा ने इसे चला दिया था। तब कृष्ण ने पांडवों को सारे हथियार डालकर सरेंडर करने को कह दिया था। भार्गवास्त्र यानी वो अस्त्र जिसे परशुराम ने कर्ण को दिया था, इसने एक ही झटके में पांडवों की एक अछूड़ी सेना को खत्म कर दिया था। यह इंद्रास्त्र से ज्यादा ताकतवर अस्त्र माना जाता था। यह पूरे ग्रह को नष्ट कर सकता है, अगर इसे रोका ना जाए। इसे चलाने वाला ही इसे रोक सकता है। ब्रह्मास्त्र ब्रह्मास्त्र को सभी अस्त्रों का राजा माना जाता है। कहते हैं कि इसके चलने से भयानक तबाही मचती है, पूरा पर्यावरण खत्म हो जाता है, जीवन या उससे जुड़े कोई स्रोत नहीं बचते, पुरुष और महिलाएं नपुंसक हो जाते हैं, बारिश बंद हो जाती है, सूखा पड़ जाता है। वेदों में इन अस्त्र का उपयोग तब करने को कहा गया है जब कोई चारा ना बचे। पुराणों में जिक्र है कि जब यह अस्त्र चलता है तो दस हजार सूरज की गर्मी के बराबर आग निकलती है, भयानक धुआं निकलता है। ब्रह्मशिरास्त्र का उपयोग मेघनंद ने रामायण में वानरों की सेना को खत्म करने के लिए किया था। पशुपतास्त्र सबसे खतरनाक अस्त्रों में से एक माना गया है। यह अपने टारगेट को पूरी तरह से नष्ट कर देता है, चाहे टारगेट कितना ही ताकतवर क्यों ना हो। यह अस्त्र चलता है तो इसके साथ कई दानव, आत्माएं, प्रेत आदि भी चलने लगते हैं। हर बार जब यह अस्त्र मंत्रों द्वारा बुलाया जाता है तब इसका सिर बदल जाता है। आखिर में आता है सबसे खतरनाक ब्रह्मांडास्त्र, यानी वो अस्त्र जो पूरे सौरमंडल या फिर ब्रह्मांड को खत्म कर दे। अग्नि पुराण में दवाओं, राजनीति, कृषि योजना, मंदिरों, योग और मोक्ष आदि के बारे में भी बताया गया है। इसी में दो सौ उनचास से लेकर दो सौ बावन अध्याय तक बत्तीस प्रकार के मार्शल आर्ट यानी युद्ध कलाओं और हथियारों के बनने और उनके मेंटेनेंस के बारे में भी बताया गया है। डिस्क्लेमर, ये प्राचीन अस्त्र शस्त्र कैसे दिखते हैं इसकी पुष्टि हम नहीं कर सकते। सभी तस्वीरें काल्पनिक हैं।